Hello everyone, welcome to class 24। So guys, जैसा कि आप सभी को मालूम है कि डेली सुबह 11 बजे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है हाफ एन आवर का, जहां पे हम लोग कवर करते हैं काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि हम लोग आने वाले exam के, जो अपने रेलवे के exam है उसके लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं। साथ में मैं आपको डेली जो है वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक भी जो है वो कवर करवाता हूँ। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि मैं आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट 30 जो करंट अफेयर्स के टॉपिक है वो मैं आपको कवर करवाऊंगा। तो इसीलिए जो है वो मैंने आपको कवर करवाने के लिए 20-25 टॉपिक है जो कि अपने ऑलरेडी हो चुके हैं। आवाज़ आवाज़ आ गई सब कुछ? अगर आवाज़ आवाज़ सब कुछ परफेक्ट है तो एक बार मुझे थम्स अप कर दो। ठीक है, आवाज़ आवाज़ आ रही है, परफेक्ट है, कोई दिक्कत तो नहीं है। साउंड थोड़ा लो है अभी, ठीक है। <laughs> ऑल राइट, ठीक है, तो थोड़ा सा तेज बोलना पड़ेगा मेरे को आ, ताकि अपन लोग इंटरेक्ट कर सकें। आपका भी जो मोबाइल का आवाज़ है उसको थोड़ा सा बेटर कर लीजिएगा ताकि कोई दिक्कत नहीं आए। साउंड लो है यार, मेरे मोबाइल पे तो ठीक आ रही है आवाज़, सही है क्या? जल्दी बताओ एक बार मुझे, मेरे को थम्स अप करके। तो आज हम लोग पांचवा mock test है जो कि कर रहे हैं और जी गिव मी ए सेकेंड। हाँ, आज हम लोग क्या कर रहे हैं, अपना पांचवा mock test है जो कि कर रहे हैं और लेटेस्ट जो अपनी रेलवे से संबंधित जो न्यूज़ है वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे, है ना। तो मैंने आपको आपका जो टेलीग्राम ग्रुप है जो आपका, जिसके अंदर मैं आपको पीडीएफ अवेलेबल करवाता हूँ, उसके अंदर मैंने आपको mock test 1 की पीडीएफ दे दी है, 4 की पीडीएफ दे दी है और 5 की अभी मैं डाल दूंगा। समझ गए? ठीक है, आवाज़ आवाज़ सही है? चलो ठीक है, ऑल राइट। तो पांचवा mock test है जो कि हम लोग कवर करने वाले हैं। ठीक है गाइस, तो सबसे पहले एक बार आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि क्या-क्या है। सबसे पहले तो जैसा कि आपको मालूम है ये सारे टॉपिक हम लोग कवर करेंगे और इन सारे टॉपिक्स के अंदर से हम लोग मेजरली मेजरली जो है वो कवर कर चुके हैं। कुछ दो चार टॉपिक है जो कि अपने रह गए हैं, उनको भी हम लोग कवर करेंगे। आज जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो आज ये वाला टॉपिक है जो कि कवर करने वाले हैं। ठीक है गाइस, आज ये वाला टॉपिक कवर करेंगे। आवाज़ आवाज़ आ रही है? आवाज़ रुक गई क्या? स्क्रीन रुकी हुई है। हाँ अभी ठीक हो जाएगा, एक मिनट रुक जाओ, वो कुछ चेंज किया है आपकी आवाज़ के लिए।
वापस रुक गया। आवाज आ रही है क्या? ठीक है, हाँ, आके वापस स्टक हो गई। Hello everyone, welcome to class 24। So guys, जैसा कि आप सभी को मालूम है, डेली सुबह ग्यारह बजे अपना एक इंपॉर्टेंट सेशन होता है जहां पे हम लोग कवर करते हैं आपके mock test जो कि आपके आने वाले railway exam के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। अभी कुछ इंटरनेट इशू की वजह से या कुछ टेक्निकल इशू की वजह से आ, काफी देर जो है वो क्लास नहीं चल पाई, तो अभी मेरे ख्याल से सब कुछ परफेक्ट है। आवाज ठीक है? ठीक है, आवाज भी परफेक्ट है, सब कुछ परफेक्ट है, तो चलो ठीक है, स्टार्ट करते हैं। और दस पंद्रह मिनट है जो कि ठीक है खराब हो गए अपने, चलो ठीक है, स्टार्ट करें। ऑल राइट, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये सारे के सारे अपने इंपॉर्टेंट टॉपिक थे जो कि करंट अफेयर के। अपने पास थोड़ा सा टाइम अपने दस पंद्रह मिनट है जो कि अपने खराब हो गए, पंद्रह मिनट अपने जो है वो वेस्ट हो गए, तो अभी अपन पंद्रह मिनट को कंपनसेट करते हैं और अभी स्टार्ट करते हैं without wasting any further time. तो ये सारे टॉपिक मैंने आपको करा दिए थे दोस्तों, यहाँ पे भी बहुत सारे टॉपिक करवा दिए थे। आज हम लोग जो है एक तो mock test कवर करेंगे और साथ में जो है हम लोग क्या देखने वाले हैं, हमारे आ, रेलवे न्यूज जो है इंपॉर्टेंट, उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। ठीक है, ऑल परफेक्ट परफेक्ट है सब कुछ, ठीक है, ऑल राइट, बढ़िया एकदम। चलो आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं। जैसा कि मैंने बोला था कि डेढ़ साल के करंट अफेयर करवाऊंगा, बूस्टर कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं अपने प्रिपरेशन के लिए। साथ में आप अपनी टेस्ट सीरीज जो है वो ज्वाइन करना मत भूलिएगा। टेस्ट सीरीज आप लोगों के लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, आपकी प्रैक्टिस के लिए बहुत जरूरी है, समझ गए। अगर आपको अपनी एक्यूरेसी स्पीड को अच्छा करना है तो आप class24 की ऐप पे जाके टेस्ट सीरीज है जो कि ले सकते हो, एक साल की वैलिडिटी रहेगी, आप बहुत अच्छे प्रैक्टिस है जो कि कर सकते हो। चलिए पहला सवाल देखते हैं आज का। अगस्त 2021 में भारत और चीन के बीच किस स्थान पर, ठीक है, स्थान पर हॉट लाइन है जो कि स्थापित करी गई थी इंडिया और चाइना के बीच में। आपको याद है ये बात? आपको इस बारे में याद है कि इंडिया पीडीएफ मैंने देखो आपको है ना टेलीग्राम के ऊपर पीडीएफ मैंने आपको टेलीग्राम के ऊपर एक अगस्त की भी दे दी है और चार अगस्त की भी दे दी है और पांच अगस्त की आज है, तो ये भी मैं अवेलेबल करवा दूंगा, समझ गए। तो दो और तीन अगस्त की बाकी है, ये मैं ढूंढ दूंगा, मेरे को मेरे लैपटॉप में मिल नहीं रही थी तो ये मैं ढूंढ के डाल दूंगा, ठीक है। तो कुल मिला के एक तारीख की डाल दिए, पांच के डाल दिए और चार के डाल दिए और पांच के अभी क्लास खत्म होते डाल दूंगा। दो और तीन की बाकी है, ये मैं ढूंढ के आज शाम तक आपको अवेलेबल करवा दूंगा। आपको बताना है हॉटलाइन दोस्तों, ठीक है, आपको बताना है हॉटलाइन के रिगार्डिंग। एक minute, just give me a second, ठीक है, <laughs> कहाँ चले गए, Just give me a second guys, एक मिनट। ठीक है, चलो तो हम लोग थे फर्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आपको फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताना था और इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आपका कहाँ पे? सिक्किम के अंदर। तो ये जो हॉटलाइन है वो सिक्किम के अंदर है जो कि स्थापित करी गई थी। देखो इससे पहले 2021 का सवाल है ये, समझ गए, अगस्त 2021 का। इससे पहले लद्दाख वाला जो अपना रीजन है ना, वो वहां पर भी ऐसे दो एरियाज है जहां पे अक्सर इंडिया और चाइना के बीच में कई बार जो है वो झगड़े होते हैं। तो क्या करने के लिए, पीस स्थापित करने के लिए ये हॉटलाइन है जो कि स्थापित करी जाती है। तो अभी सिक्किम के अंदर भी लास्ट ईयर है जो कि प्रॉब्लम हो गई थी, तो वो हमने इसलिए जो है सिक्किम के अंदर इसको स्थापित किया। तो आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है जो कि हो जाएगा। समझ गए मेरी बात? तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के हिसाब से दोस्तों इंडियन आर्मी ने कौन सा कोंगरा ला है नॉर्थ सिक्किम के अंदर, कौन सी जगह है यहाँ पे आप देख सकते हो, तिब्बत के ये वाला, यहाँ पे जो तिब्बत वाला एरिया और अपनी जो अरुणाचल प्रदेश वाला एरिया, सिक्किम वाला एरिया, कई जगह पे जो है कई बार इस तरीके के इश्यूज है जो कि देखने को मिलते हैं। इससे पहले भी आप देख सकते हो भारत और चीन के पास में पूर्वी लद्दाख, चुशुल और दौलत नाम की जगह है जहां पे दो सैन्य हॉटलाइन है जो कि ऑलरेडी हमने स्थापित है जो कि कर रखी है। अगले सवाल की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिफेंस एक्सपो 2022 के बारे में बताना है। डिफेंस एक्सपो 2022 किस स्थान पर आयोजित होने वाला है? डिफेंस एक्सपो 2022 बताइए। ठीक है, संदीप बोल रहे हैं कि हाँ ठीक है, मैं टेलीग्राम का लिंक आपको लगा दूंगा, है ना, ताकि आप एक राइट चैनल है जो कि ज्वाइन कर सको। देखो अगर किसी के टेस्ट सीरीज में जो भी आप टेस्ट सीरीज दे रहे हो ना, उसमें अगर नंबर कम आ रहे हैं ना, तो उसमें एक काम अभी आपको ये करना है, अभी अपने पास में टाइम है, उस सब्जेक्ट को वापस से रिवाइज करो। अगर आपने रिवीजन में कमी छोड़ी हुई है तो टेस्ट सीरीज में कभी भी नंबर नहीं आएंगे। समझ गए मेरी बात? तो अगर टेस्ट सीरीज में अच्छे नंबर चाहिए तो अपने को रिवीजन करना पड़ेगा, अच्छे से रिवीजन करना पड़ेगा। डिफेंस एक्सपो की बात करें तो आंसर क्या हो जाएगा? गांधीनगर आपका यहाँ पे बिल्कुल गांधीनगर आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो गांधीनगर के अंदर इसको स्थापित है जो कि डिफेंस एक्सपो है, जो कि अभी 11 से 13 मार्च के बीच में किया गया था। Okay guys, ministry of defence के द्वारा जो है एग्जीबिशन है जो कि यहाँ पे लगाई गई थी। हर दो साल के अंदर जो है इसको आयोजित कराया जाता है। दुनिया के कई सारे देशों ने यहाँ पे पार्टिसिपेट है जो कि किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालदीव शैली के वाटर विला किस राज्य में स्थापित किए जाएंगे? वाटर विला देखे आपने कभी फोटो के अंदर देखे होंगे ना, बहुत ही अमेजिंग विलास बने हुए होते हैं, समुद्र के नीचे जो है पाइल्स लगा के ऊपर की तरफ है ना, चारों तरफ समुद्र होता है और आप बीच में घर बने हुए होते हैं। तो मालदीव्स में क्या है कि जितने भी छोटे छोटे आइलैंड्स है ना, सब आइलैंड के ऊपर एक होटल है। ताज है, हिल्टन है, ओबरॉय है, है ना, शेरेटन है, सारे के सारे बड़े, ललित है, रेडिसन है, तो सारे के सारे बड़े बड़े होटल है जो कि वहां पे एक आइलैंड के ऊपर एक होटल बना हुआ है। तो उन्होंने पानी के बीच में जो है वो विलास बना रखे हैं और वो बहुत फेमस है पूरी दुनिया में, इसीलिए लोग दुनिया में मालदीव है जो कि जाते हैं। तो ये वाटर विला के बारे में बात करूँ ना, तो ये हमारे इंडिया में भी दोस्तों बनाने की बात करी गई और कहाँ पे बनाने की बात करी गई थी, इसको लक्षद्वीप के अंदर बनाने की बात है जो कि करी गई थी। ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण सवाल है, पेपर में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए जल्द ही लक्षद्वीप में मालदीव शैली के वाटर विला है जो कि स्थापित किए जाएंगे, है ना। 800 करोड़ रुपए की लागत में दोस्तों ये वाटर विलास है जो कि बनाने की बात करी गई है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ओके, चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं इसी के साथ में नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट सवाल है आपका, अगस्त की किस तारीख को भारत छोड़ो आंदोलन की 79वीं वर्षगांठ के रूप में मनाया गया? भारत छोड़ो आंदोलन कितनी तारीख को दोस्तों मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। गांधी जी के जितने भी मूवमेंट्स है सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट है और आपके आपसे एग्जाम के अंदर जो है वो एक से दो सवाल हंड्रेड परसेंट है जो कि पूछा जाएगा। ठीक है, तो एक बच्चा बोल रहा है कि टेलीग्राम ग्रुप का लिंक मांग रहा है, तो मैं आपको लिंक भी दे देता हूँ टेलीग्राम ग्रुप का। Just give me a second, एक बार पहले इसका आंसर करो पहले मेरे को, एक मिनट। ठीक है, ये लो, मैंने आपको टेलीग्राम पे लिंक है जो कि अवेलेबल कमेंट में करवा दिया है। एक कमेंट के अंदर एक लिंक आएगा, इसको देख लेना। ठीक है, दो बार मैंने भेज दिया है। चलो आंसर क्या हो जाएगा, 8 अगस्त यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो 8 अगस्त को भारत छोड़ो आंदोलन, क्विट इंडिया मूवमेंट है दोस्तों, जो कि गांधी जी के द्वारा कहाँ से, बॉम्बे के इससे दोस्तों इसका आह्वान है जो कि किया गया, जहां पे डू और डाई का स्लोगन है जो कि दिया गया था, है ना। और गोवालिया दोस्तों मैदान है, वहां से इसकी शुरुआत करी गई। इसको अगस्त क्रांति भी जो है वो कहा जाता है। और आप तारीख क्या याद रखनी है, 8 तारीख है जो कि आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पे आप देखोगे ये सारे गांधी जी के मूवमेंट है, इसके अंदर क्विट इंडिया मूवमेंट 8 तारीख को 1942 को है जो कि बता रखा है। इसके अलावा सिविल डिसोबीडियंस की बात करें, है ना, तो असहयोग आंदोलन, सिविल डिसोबीडियंस के हो गया 12 मार्च, असहयोग आंदोलन हो गया 1 अगस्त। तो ये दो तीन और आपको इसकी डेट है जो कि याद रखनी है, 12 मार्च और 1 अगस्त, ठीक है। और 8 अगस्त को आपका क्विट इंडिया मूवमेंट। इनके साल भी बहुत जरूरी है, पेपर में पूछते हैं कौन सा साल पहले कब हुआ, क्या हुआ, ठीक है। तो आपका चंपारण है, उसके बाद में खेड़ा हो गया, उसके बाद में खिलाफत 19 से 24, फिर आता है आपका, देखो इसको याद करने का तरीका है एनसीक्यू। एनसीक्यू से आप इसको याद कर सकते हो। कैसे? एन से हो गया नॉन कॉपरेशन, फिर हो गया सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट और लास्ट में हो गया क्विट इंडिया मूवमेंट। एनसीक्यू, इससे आप, आपको ऑर्डर में याद करने में कोई प्रॉब्लम है जो कि नहीं आएगी, समझ गए? चलो ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। ज्यादातर ये जायद तलवार एक्सरसाइज के बारे में आपको बताना है कि जो जायद तलवार 2021 का अभ्यास है वो किन दो देशों के बीच में किया गया है, ये आपको बताना है। जल्दी से बताइए, जल्दी से बताइए। जायद तलवार 2021 के बारे में आपको बताना है, अभ्यास किन दो देशों की नौसेनाओं ने किया है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इंडिया और यूएई। देखो 2021 की एक्सरसाइज है, 2021 के अंदर जो है बहुत कम देशों ने जो है वो मिलिट्री एक्सरसाइज करी है और हमने तो फिर भी जो है कोविड के अंदर भी एक्सरसाइज नहीं छोड़ी। अगर आप देखोगे तो अबू धाबी के अंदर हुई थी जायद तलवार। इसके अलावा भी अगर आप देखोगे ना तो हमने दोस्तों दो मिलिट्री एक्सरसाइज है जो कि करी थी, एक तो युद्ध अभ्यास यूएसए के साथ में और एक खंजर है दोस्तों किर्गिस्तान के साथ में। तो ये दो एक्सरसाइज हमने 2021 के अंदर भी कर ली थी। आवाज आवाज सब कुछ परफेक्ट है, कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है, परफेक्ट है एकदम सब कुछ। ये टेलीग्राम का लिंक दे तो दिया, आप कितनी बार दो भाई, कमेंट के अंदर देख लो ना। ये दो बार मैंने कर दिया है, इसको आप आपस में शेयर कर देना और भी अपने जो कोई बच्चे हैं ना उसको दे देना अपने, मतलब और भी कोई मांगे तो। मैं बार बार या तो मैं लिंक भेज सक भेजता रहूँ यहाँ पे, या अपन क्लास को कंटिन्यू कर लें। यहाँ पे सारे नोट, सारी पीडीएफ सब कुछ आपको मिलेगा। आपने पता नहीं कौन सा टेलीग्राम ज्वाइन कर रखा है, फिर आप बोलते हो कि सर पीडीएफ नहीं आती, पीडीएफ नहीं आती, सारी पीडीएफ आती है उस पर जिसके ऊपर मैं आपको भेज रहा हूँ लिंक। चलो ठीक है, ऑल राइट, आगे बात करते हैं, नेक्स्ट चलते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेशनल एडिबल ऑयल मिशन के बारे में बात करेंगे। National edible oil mission PAM के तहत सरकार द्वारा कितनी राशि का निवेश है जो कि किया जाएगा, बताइए। नेशनल एडिबल ऑयल, आंसर बताइए, जल्दी बताइए। चलो बिल्कुल सही है, आवाज आवाज परफेक्ट है। आंसर क्या हो जाएगा? ग्यारह हजार करोड़ आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो ग्यारह हजार करोड़ रुपए का बजट है जो कि एडिबल पाम, हम देखो क्या करते हैं कि हम लोग अस्सी नब्बे परसेंट जो तेल चाहिए होता है ना हमें पाम ऑयल, वो हम लोग इंपोर्ट करवाते हैं मलेशिया से, इंडोनेशिया से, यहाँ से, तो मेजरली मलेशिया से। तो हम चाहते हैं कि इसके ऊपर हम आत्मनिर्भर हो जाएं, इसलिए ग्यारह हजार करोड़ रुपए का अनाउंसमेंट है जो कि किया गया था। ठीक है गाइस, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। चलो इंटरनेशनल यूथ डे।
अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस के बारे में आपको बताना है, किस तारीख को मनाया जाता है, बताइए। अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही बात है, यहाँ पे कुछ बच्चों का आंसर यहाँ पे सही आ रहा है, एकदम बिल्कुल ठीक है। तो आपका 12 अगस्त आपका सही आंसर हो जाएगा। नेशनल भी हमारा दोस्तों 12 तारीख को ही होता है, 12 जनवरी, और ये 12 अगस्त को होता है, तो दोनों ही ध्यान रखिएगा। थीम इस बार हमने क्या रखी है, 2022 की थीम के बारे में बात करूं तो अभी कुछ दिन, ठीक है, अभी जो है आज होने वाली है ना, अभी आज 12 तारीख आने वाली है, तो इस बार की थीम क्या है? इस बार की थीम जो है वो इंटरनेशनली सिग्निफिकेंस, आ, किसको ऑनर करने के लिए, मिस हो गई मैंने आपको, देखो ठीक है, ट्रांसफॉर्मिंग फूड सिस्टम ये थीम है जो कि हमने लास्ट टाइम की रखी हुई है, ठीक है, ट्रांसफॉर्मिंग फूड सिस्टम। तो ये बात आपको बस पूरा याद मत करो, इतना सा ध्यान रख लो, transforming food system, transforming food system, बस इतनी सी याद कर लो, पूरी याद करोगे नहीं रख पाओगे, समझ गए मेरी बात। 12 अगस्त आपको ध्यान रखना है, लास्ट ईयर की ध्यान रखनी है, इस बार तो पेपर आपका बन जाएगा ऑलरेडी, तो आपको करने की जरूरत नहीं है। चलो, कौन सा राष्ट्रीय उद्यान सैटेलाइट फोन से लेंस होने वाले भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान है जो कि बन गया है, बताइए। सैटेलाइट फोन नेशनल पार्क में पहली बार है जो कि दिए गए थे, 10 सैटेलाइट फोन दिए गए ताकि जानवरों को बचाया जा सके, पॉन्चिंग बचाया जा सके। 16 लाख रुपए का बजट था और पहली बार दिए गए। एक बच्चा बोल रहा है कि पूरा करंट अफेयर एक ही पीडीएफ में दे दो, चलो ठीक है वो भी दे देंगे यार। <laughs> और बताओ क्या करना है। <laughs> और बताओ, पहले 30 टॉपिक तो पूरा कर लो, पहले 30 टॉपिक कर लेंगे उसके बाद देख लेंगे, ठीक है। काजीरंगा आपका यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। तो काजीरंगा नेशनल पार्क के अंदर यह देख सकते हो आप दोस्तों, तो यहाँ पर सैटेलाइट फोन्स है जो कि लिए गए थे, बिल्कुल ब्रह्मपुत्रा के एकदम बाजू में है, है ना। नामेरी है, ओरेंग है, मानस है, रायमोना अभी रिसेंटली स्टार्ट हुआ, डिब्रू है, दिहांग पटकई, ये दो है फर्स्ट और लास्ट वाले जो कि अभी रिसेंटली बनाए गए थे, है ना। ये सारे के सारे नेशनल पार्क आपके लिए इंपॉर्टेंट है, पेपर में पूछते हैं। एक सींग के गैंडे के लिए बहुत ही फेमस है। किस संगठन ने पहला कोविड नाइनटीन वैक्सीन विकसित किया है? नेजल पहला है ना, यानी कि जो आपको ड्रॉप है वो आपको नोज के थ्रू जो है आप डाल सकते हो, आपको इंजेक्शन लगाने की जरूरत नहीं है। तो ये जो वैक्सीन बिल्ड किया गया ना, वो किसके द्वारा किया गया है? वो किया गया आपके भारत बायोटेक के द्वारा। तो बी आपका सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, पेपर में सवाल बनेगा, ठीक है गाइस, ओके। तो ये बात ध्यान रखनी है। नेक्स्ट चलते हैं, भारतीय संविधान की प्रस्तावना की भाषा किस संविधान से ली गई है? The language of preamble, the language of preamble, बताइए, द लैंग्वेज ऑफ प्रेम्बल कहाँ से ली गई है? बहुत ही बढ़िया सवाल है, मेजरली बच्चे इसको गलत करेंगे आंसर को। यहाँ पे काफी बच्चे बी आंसर लगा रहे हैं, ठीक है, जल्दी बताओ आंसर। चलो बिल्कुल सही जवाब है। आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? ऑस्ट्रेलिया आपका सही जवाब हो जाएगा। तो ऑस्ट्रेलिया से हमने लैंग्वेज ऑफ प्रेम्बल जो है वो हमने अडॉप्ट करी है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए, ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि कहाँ से हमने दोस्तों क्या-क्या है जो कि लिया हुआ है, समझ गए। जैसे कि पेपर में आपके रेलवे के पेपर में पूछे तो आपके रेलवे के पेपर के लिए इंपॉर्टेंट है हमारा एक तो रशिया, रशिया 5 ईयर प्लान लिए और अब हमने फंडामेंटल ड्यूटीज है जो कि ले ली। उसी प्रकार से ऑस्ट्रेलिया इंपॉर्टेंट है, कॉन्करेंट लिस्ट वो इंपॉर्टेंट है, हमने ले ली यहाँ से। आयरिश आयरलैंड यहाँ से हमने डायरेक्टिव प्रिंसिपल लिए और इलेक्शन ऑफ प्रेसिडेंट लिए। उसी प्रकार से कनाडा आपसे नहीं पूछेंगे, अमेरिका आपसे दोस्तों पूछेंगे फंडामेंटल राइट्स को लेकर, ओके। और ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें तो हमने सिंगल सिटीजनशिप हो गया है ना, स्पीकर के बारे में ये सारी चीजें जो कि ब्रिटिश चली है। तो ये दो चार चीजें आपको पता होनी चाहिए, पेपर में पूछते रहते हैं अक्सर। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भारतीय संविधान की प्रस्तावना में नहीं लिखा गया है? बताओ, हमारे प्रिम्बल में कौन सा वर्ड है इनमें से जो नहीं लिखा गया है? आपको जान के थोड़ी हैरानी होगी लेकिन ये सत्य है। तो आंसर क्या हो जाएगा? हाँ भाई, क्लास के बाद ही पीडीएफ दे दूंगा आपको, ठीक है। विश्वास, ये मैंने टेलीग्राम का लिंक भेज तो दिया कमेंट में, और कितनी बार भेजूं यार, मतलब पूछोगे बताऊंगा तभी समझ में आएगी। मेरे नाम 50 बने हुए हैं, नहीं ढूंढ पाओगे ऐसे। चलो आंसर क्या हो जाएगा? इंडियंस दोस्तों हमारे यहाँ पे प्रिम्बल में नहीं लिखा है। तो अगर आपने कभी प्रिम्बल को अच्छे तरीके से पढ़ा हुआ होगा ना, अगर प्रिम्बल को अच्छे से पढ़ा हुआ होगा तो ध्यान रखिएगा प्रिम्बल के अंदर जो है इंडियंस कहीं पर भी नहीं है, इंडिया के बारे में है जो कि लिखा हुआ है। इंडिया है सोशलिस्ट, सेक्युलर है ना, सोवरेन डेमोक्रेटिक रिपब्लिक, उसके बाद में जस्टिस, लिबर्टी, इक्वालिटी, फ्रेटर्निटी, ये सारी चीजें जो कि लिखी गई है। ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर को दोस्तों हमने इसको अडॉप्ट किया और लागू किया। 26 जनवरी से हमने संविधान को लागू किया। चलो अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसे निर्देशों का साधन माना जाता है? निर्देशों का साधन, इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस।
भरा हुआ है।
हाँ नीचे पूछ लो यार, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शंस, बताइए आंसर क्या होगा?
ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? चलो आंसर हो जाएगा डीपीएसपी, जो अपने director state, director policy of the state policy है, director principles of the state policy, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत है, उनके अंदर दोस्तों इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन के बारे में बात करी गई है। जो इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं एक सिटीजन को कि उसको देश के लिए क्या करना चाहिए, कैसे करना चाहिए, हमारी सरकारों को क्या करना चाहिए, तो ये जो इंस्ट्रक्शन है इसको इंस्ट्रूमेंट ऑफ इंस्ट्रक्शन है जो कि कहा जाता है। भारतीय संविधान की प्रस्तावना डैश के संविधान की प्रस्तावना से प्रेरित थी। बताइए, हमारी प्रिम्बल जो है, हमारी जो प्रिम्बल है वो कहाँ से दोस्तों लिया गया है, कौन से देश के प्रिम्बल से हमने हमारी प्रिम्बल है जो कि इंस्पायर्ड है, जल्दी बताइए। चलो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका यूएसए। तो अगर कभी आपने यूएसए का प्रिम्बल देखा है, आपने दिखाता हूं मैं आपको, अगर आपने यूएसए का प्रिम्बल नहीं देखा तो आप देखोगे कि काफी सिमिलर है जो कि हमारे जैसा देखने को मिलेगा। हमने हमारा संविधान खुद को दिया है, we the people of India. उसी प्रकार से we the people of US, in order to form a perfect nation, हम लोग ये लोग स्टैब्लिश करेंगे justice, okay, tranquility, common defence, welfare, blessing of liberty, okay. तो ये सारी चीजें जो कि ये लोग इंप्लीमेंट करेंगे। तो प्रिम्बल जो है वो यूएसए का कुछ इसी प्रकार का है, इसी से हमने इंस्पायर होके we the people of India, है ना, ये चीजें जो कि हमने यूज करी। निम्नलिखित में से कौन भारत में उच्च जातियों के बीच पहली वैध हिंदू विधवा पुनर्विवाह के लिए जिम्मेदार थे? किसने दोस्तों जो है first lawful Hindu widow remarriage act है जो कि जारी किया? ठीक है, बताइए किसने जो है वो सबसे पहले भारत में हिंदू विडो हिंदू विडो रीमैरिज जो है वो चालू करी। आपको मालूम है पहले अगर किसी की छोटी छोटी बच्चों की बहुत ही बुजुर्ग लोगों से शादी करवा दी जाती थी जिनके पास पैसे थे, वो लुढ़क जाते थे। उसके बाद में उन महिलाओं को बहुत ही खराब जीवन है जो कि जीना पड़ता था, वापस शादी अलाउ नहीं थे, सम, समाज में रहना अलाउ नहीं था, फेस्टिवल मनाना अलाउ नहीं था, कपड़े पहनने कलरफुल अलाउ नहीं थे, बाल रखने अलाउ नहीं थे। ऐसी बहुत सारी प्रथाएं हैं जो कि चली करती थी, है ना। और आपने वाटर मूवी देखी? किसी ने वाटर मूवी देखिएगा, अगर आपने नहीं देखी तो तो आपको बताएंगे कि 19वीं शताब्दी में दोस्तों हमारा भारत कैसा था। वाटर मूवी जॉन अब्राहम की है और आ, मीरा नायर की मूवी, मीरा नायर की नहीं है, दीपा मेहता की मूवी है, देखिएगा। आंसर क्या हो जाएगा? ईश्वर चंद्र विद्यासागर आपका सही जवाब हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो ईश्वर चंद्र विद्यासागर वो पर्सन थे जिनके द्वारा ये काम किया गया। नेक्स्ट है दोस्तों, थियोसोफिकल समाज की शुरुआत किसके द्वारा और कहां करी गई थी? थियोसोफिकल सोसाइटी का काम क्या था एक्चुअली में, है ना।
थियोसोफिकल सोसाइटी का काम क्या था? उनका काम था आ, कि दुनिया में है ना रिलीजन के माध्यम से पीस जो है वो स्टैब्लिश की जाए। सारे रिलीजन एक ही बात बोलते हैं, ह्यूमैनिटी की, अच्छाई की, तो उन सबके माध्यम से दुनिया में पीस लेके आया जाए, लोग मिलकर रहे, ये उसका काम था। एनी बेसेंट भी जो है वो थियोसोफिकल सोसाइटी के पीछे ही इंडिया में आई थी, है ना। तो थियोसोफिकल सोसाइटी की शुरुआत किसके द्वारा? अमेरिका में ब्लेविस्की के द्वारा करी गई थी, और एक ऑलकर्ट करके और ब्लेविस्की करके दो पर्सन है, उनके द्वारा दोस्तों करी गई थी। ठीक है गाइस, ध्यान रखिए। अगला सवाल आपका, अनटू दिस लास्ट, ये किताब किसके द्वारा लिखी गई? बहुत ही फेमस किताब है, गांधी जी इस किताब से बहुत इंस्पायर हुए थे, है ना। अनटू दिस लास्ट बताइए किसकी किताब थी, कौन थे? रस्किन बॉन्ड की जॉन रस्किन? दो ऑप्शन है जो कि आपको यहाँ पे नजर आ रहे होंगे सिमिलर से, दो ऑप्शन है जो कि आपको नजर आ रहे होंगे। क्या हो गया ये? हाँ ठीक है, बताओ जल्दी से आंसर क्या हो जाएगा? जॉन रस्किन आपका बिल्कुल सही जवाब हो जाएगा। तो जॉन रस्किन के द्वारा ये किताब है जो कि लिखी गई थी 1860 के अंदर, है ना। 1860 में एक, एक मैगजीन थी, उसके लिए उन्होंने कुछ आर्टिकल्स है जो कि लिखे, और गांधी जी दोस्तों इससे बहुत इंस्पायर हुए बाद में, है ना। इकोनॉमी के ऊपर एक किताब है जो कि लिखी हुई थी। The story of my experiment with truth, इसका, इसको गुजराती में लिखी गई थी, तो इसको इंग्लिश में ट्रांसलेशन किसके द्वारा किया गया बताइए? गांधी जी की the story of my experiment with truth मूल रूप से गुजराती में लिखी गई है, इसका अंग्रेजी में अनुवाद आपको बताना है। चलो आंसर बताओ क्या होगा। आंसर के बारे में बात करें तो महादेव देसाई। महादेव देसाई कौन थे दोस्तों बताइए? महादेव देसाई के द्वारा इसको जो है इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया गया। ये कौन थे? पर्सनल सेक्रेटरी है। इनकी डेथ भी दोस्तों देश की आजादी के टाइम पे हुई थी, 15 अगस्त को इनकी डेथ है जो कि हुई थी। ठीक है गाइस, ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। गांधी जी को दोस्तों नोबेल पुरस्कार कौन से साल में मिला था? Nobel peace prize, Gandhi ji को पीस प्राइज कौन से साल में मिला था? आंसर बताइए।
गांधी जी को कई बार नॉमिनेट किया गया नोबेल पीस के लिए, और नोबेल की जो पीस कमेटी है उनके द्वारा उनकी जिंदगी में सबसे बड़ा रिग्रेट ही यही है कि गांधी जी जब तक जिंदा थे वो उनको ये अवार्ड नहीं दे पाए और पोस्टमसली अवार्ड मिलता नहीं है मरने के बाद में। तो गांधी जी को कभी भी नोबेल पीस प्राइज है जो कि नहीं मिला। हालांकि कई बार जो है इनको दोस्तों नॉमिनेट किया गया। अगर आप देखोगे 1937, 38, 39, 47 में इनको नॉमिनेट किया गया और फाइनली दोस्तों 48 के अंदर उनकी डेथ हो गई। तो 47 लास्ट ईयर तक उनके रहने के जो है उनको नॉमिनेट किया गया था। कौन सा राज्य 60% जो है सॉल्ट, अपना जो नमक है उसका उत्पादन करता है? भारत के 7% नमक का उत्पादन है जो कि करता है। आंसर बताइए क्या होगा? अरे भाई गांधी जी ने सॉल्ट लॉ तोड़ा था ना, तो जहां पे ज्यादा होगा वहीं तो तोड़ेंगे, क्योंकि गुजरात की कोस्ट के ऊपर सॉल्ट बहुत ज्यादा देखने को मिलता है, तो गुजरात आपका सही जवाब हो जाएगा, ध्यान रखिए। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन दक्कन के पठार की मुख्य फसल है? मुख्य फसल के बारे में बताइए कि डेक्कन प्लेटू का सबसे इंपॉर्टेंट क्रॉप है जो कि कौन सा देखने को मिलता है। आंसर बताइए जल्दी से। Chief crop of Deccan plateau कौन सा होगा? ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल सही है, कॉटन आपका यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब है जो कि हो जाएगा। ठीक है गाइस, कॉटन क्या होगा? कॉटन आपका सही जवाब होगा। ठीक है, चलो नेक्स्ट चलते हैं आगे की तरफ। अब इंडियन रेलवेज की जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट न्यूज है वो भी देख लेते हैं, क्योंकि पेपर में ऐसा सवाल है जो कि बनेगा आपके लिए। सबसे पहले तो आप सभी को मालूम ही है, है ना, कि चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन बनाए गए थे? त्रिपाठी जी को जो है वो बनाया गया था, ये तो आपको मालूम ही है, अपने किसके? रेलवे बोर्ड के। ओके, इसके अलावा अगर आप देखोगे तो प्लान बी जो है ना इंडियन रेलवेज के द्वारा लॉन्च किया गया, प्लान बी। और ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया? हमारे जो नॉर्थ ईस्ट रेलवे फ्रंटियर है ना उनके द्वारा इसको लॉन्च किया गया था, इसलिए इनको बेस्ट इनोवेशन अवार्ड भी जो है वो सम्मानित किया गया। ओके, इन्होंने क्या किया कि इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस लगा दिए ट्रेन के पटरियों के आसपास, तो उससे क्या होता है कि एलिफेंट जो है ना वो काफी परेशान हो जाते हैं जब वो साउंड चलता है, मधुमक्खियां उनके पास में आ जाती है, तो एलिफेंट को जो है वो ट्रेन से रोकने, टकराने से रोकने के लिए जो है इसको स्टार्ट किया गया। इसके लिए इनको दोस्तों अवार्ड से भी जो है वो सम्मानित किया गया। आप देख सकते हो उनको जो पुरस्कार मिला वो सर्वश्रेष्ठ नवाचार पुरस्कार जो है इनके काम के लिए मिला, क्योंकि बहुत सारे एलिफेंट की ट्रेन के बीच में आने से मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट है electric boat for Kochi metro. Kochi metro के लिए क्या लॉन्च किया गया? इलेक्ट्रिक बोट है जो कि लॉन्च करी गई। ओके, चलिए first electric boat Kochi metro के लिए किसके द्वारा? कोची शिपयार्ड के द्वारा इसको बनाया गया। 100 पैसेंजर है जो कि इसके अंदर बैठ सकते हैं।
चलो अगला सवाल देखते हैं आपका, मिशन अमानत, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये भी। मिशन अमानत किसके द्वारा लॉन्च किया गया ये आपसे पेपर में पूछेंगे, तो आपको वेस्टर्न रेलवे जोन ध्यान रखना है। तो वेस्टर्न रोल के द्वारा रेलवे के द्वारा मिशन अमानत है जो कि लॉन्च किया गया, ताकि जो भी पैसेंजर के सामान खो जाते हैं ना उनको लौटा के दिया जाए, जो कि मिलना दोस्तों ऑलमोस्ट नामुमकिन टाइप होता है। किसी ने चोरी कर लिया तो ट्रेन में तो बैठा नहीं रहेगा कि चलो आएंगे और पकड़ेंगे, वो तो अगले स्टेशन पे या उसके अगले स्टेशन पे उतर जाता है, समझ गए। तो उसके बाद उसका सामान मिलना बड़ा मुश्किल है, लेकिन ये अमानत नाम का कैंपेन है जो कि लॉन्च किया गया था, ठीक है। अगला केरला सिल्वर लाइन प्रोजेक्ट, इसको भी दोस्तों काफी क्रिटिसाइज हुआ है कोर्ट के अंदर। ऐसा बोला जा रहा है कि केरला के नॉर्थ से साउथ के बीच में एक हाई स्पीड ट्रेन चलेगी, लेकिन उसमें क्या है एनवायरमेंट के इश्यूज बहुत सारे आ रहे हैं, इसकी वजह से ये जो प्रोजेक्ट है दोस्तों वो अभी बीच में लटक गया है। काफी प्रोटेस्ट है जो कि देखने को मिला है। ओके, यहाँ पे 200 किलोमीटर पर आवर की स्पीड है जो कि यहाँ पे चलने वाली है गाड़ी। चलो स्टार्टअप फॉर रेलवे पॉलिसी, तो रेलवे ने क्या किया है कि अगर कोई रेलवे से संबंधित कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनाता है जो कि बहुत काम का आएगा रेलवे के, तो उसके लिए उसको गवर्नमेंट क्या करेगी, सपोर्ट करेगी। तो स्टार्टअप कैंपेन है जो कि इसलिए लॉन्च किया गया अश्विनी जी के द्वारा, ताकि इनोवेशन है जो कि हम लोग ट्रेन में कर सके, है ना। डेढ़ करोड़ है जो कि देगा रेलवे अगर कुछ ऐसा काम किया जाता है तो, ठीक है, ध्यान रहेगा। चलो ऑपरेशन महिला सुरक्षा किसके द्वारा किया गया, किसके द्वारा किया गया, आरपीएफ के द्वारा, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के द्वारा महिला सुरक्षा अभियान है, महिलाओं की सेफ्टी के लिए दोस्तों इसको चलाया गया था। समझ गए मेरी बात, 2022 के अंदर ही चलाया गया था और उसमें कई सारे लड़कियों को रेस्क्यू भी किया गया था। ओके, कई सारे ह्यूमन ट्रैफिकिंग करी जाती है ट्रेनों के द्वारा, तो कई बार जो है वहां पे बचा लिया जाता है। तो इस मूवमेंट के तहत, महिला सुरक्षा ऑपरेशन के तहत कई सारी लड़कियों को बचाया गया ह्यूमन ट्रैफिकिंग से, है ना। बहुत ही अच्छी बात थी है, काफी तारीफ भी हुई थी इसलिए आरपीएफ की। नेक्स्ट ईस्टर्न रेलवे के बारे में बात करें तो ईस्टर्न रेलवे जो है ना हमारा पूर्व, उसने 100% विद्युतीकरण है जो कि अचीव कर लिया है, 100% इलेक्ट्रिफिकेशन, बड़ी बात है, है ना। चलिए तो 41 किलोमीटर का इसने लास्ट इसका एरिया बचा था और हम चाहते हैं कि 2030 तक क्या हो जाए, कार्बन न्यूट्रल हो जाए, हम लोग कार्बन छोड़े ही नहीं, मतलब अगर इलेक्ट्रिफाइड हो जाएगा हमारा सिस्टम तो हमें जरूरत ही नहीं पड़ेगी। नेक्स्ट है भारत गौरव स्कीम। भारत गौरव किस लिए बनाई गई है ये स्कीम? ये सदर्न रेलवे के द्वारा दोस्तों लॉन्च करी गई। भारत गौरव का मतलब क्या है कि कोई भी भारत को गौरव बढ़ाने वाली जो ट्रेन जगह है वहां पर लेके जाया जाए जनता को। तो साउथ इंडिया के अंदर सदर्न रेलवे के द्वारा इसको लॉन्च करी गई और आप देख सकते हैं इसके अंदर कोयम्बतूर से शिरडी है जो कि लोगों को ले जाया गया था, साईं बाबा के शिरडी के अंदर दर्शन करवाने हैं जो कि लेके गए थे। चलो नेक्स्ट है भारत गौरव ट्रेन नाम है इसका, ध्यान रखिएगा।
नवदूत के बारे में बात करेंगे। नवदूत क्या है एक्चुअली में पेपर में पूछेंगे नवदूत क्या है, तो ये एक लोकोमोटिव है, एक इंजन है मतलब, जो कि बैटरी से चलता है। बड़ी बात है, बैटरी से चलता है। तो बैटरी ऑपरेटेड दोस्तों ये मॉडल है जो कि नवदूत इसका नाम है। इसमें e bike, e bus, e car ये सब तो चल ही रहे। आने वाले दिनों में हो सकता है इलेक्ट्रिक से पूरी की पूरी जो है हमारी ट्रेन भी चल पड़े, तो इसलिए जो है इसको किया गया है। ठीक है गाइस, तो वेस्ट रे, सेंट्रल रेलवे जो है ना, पश्चिम मध्य रेलवे, उसके द्वारा इसको स्थापित है जो कि किया गया है। ओके, ध्यान रखिएगा, बैटरी पे और इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर दोनों पे काम करता है वैसे ये, और इसके लिए रेलवे बोर्ड को अवार्ड भी मिला था। नवदूत के बारे में बता ही चुका हूं मैं आपको, आप देख सकते हो बहुत ही इंपॉर्टेंट है यार ये। रेलवे इस नए लोकोमोटिव से हर दिन एक हजार लीटर डीजल की बचत करेगा। एक हजार लीटर कम नहीं होता है, अपन तो एक हजार लीटर छह महीने के अंदर क्या एक साल में भी नहीं डलवाते होंगे गाड़ी में, तो एक हजार लीटर है जो कि सेव करेगा इसके बाद। ओके, रफ्तार जो है वो तीस किलोमीटर प्रति घंटे की होगी। अठारह कोच है जो कि ये खींच सकता है। अच्छी बात है यार, अठारह कोच तो काफी हो गए। किसान रेल के बारे में बात करेंगे। किसान रेल क्या थी कि अगर मान लो कोई गांव के अंदर एरिया है, ट्रेन स्टेशन है वहां पे, तो हम क्या कर सकते हैं, उसको जो है ट्रेन के माध्यम से सामान को कोल्ड स्टोरेज के माध्यम से दूर तक लेके जा सकते हैं। समझ गए मेरी बात? तो इसी को किसान रेल बोला गया। तो अभी रिसेंटली कुछ टाइम पहले एक हजारवीं इसकी ट्रिप है जो कि कंप्लीट हुई है। तो सेंट्रल रेलवे जोन ने दोस्तों एक हजारवीं ट्रिप है जो कि किसान रेल की भेजी थी, मतलब ट्रांसपोर्ट करने के लिए सामान को। समझ गए मेरी बात? इसमें सब कुछ है जो कि ट्रांसपोर्ट होता है, चाहे अंडा हो चाहे कुछ भी हो। चलो आगे बात करते हैं फिर फर्स्ट गति शक्ति कार्गो टर्मिनल की। देखो गति शक्ति नाम से यूनिवर्सिटी भी बन रही है, जो रेलवे यूनिवर्सिटी थी, उसको याद है ना आपको, कल परसों पढ़ाया था मैंने आपको। ठीक है, चलो तो हमने क्या गति शक्ति हम लोग यूनिवर्सिटी भी सेटअप कर रहे हैं, पेपर में पूछेंगे आपसे कौन सी यूनिवर्सिटी को सेटअप कर रहे हैं। तो अब हम लोग एक कार्गो टर्मिनल भी बनाया है। कार्गो टर्मिनल जो है वो हमें मदद करेगा सामान को लेके आने के लिए, लेके जाने के लिए। ठीक है गाइस, चलिए, है ना, एक और ऐसे हमने टारगेट क्या बनाया कि ऐसे हम लोग दो हज़ार बाईस, तेईस, चौबीस और पच्चीस तक आने वाले तीन फाइनेंशियल ईयर में ऐसे टर्मिनल सौ टर्मिनल है जो कि हम लोग बनाएंगे, जहां पे जल्दी जल्दी इंपोर्ट एक्सपोर्ट है जो कि हो सकता हो। ओके, इंडिया की पहली बुलेट ट्रेन के बारे में बात करेंगे। जब इंडिया का पहला बुलेट ट्रेन बनेगी, पता नहीं कब बनेगी, आप और मैं पता नहीं जिंदा रहेंगे नहीं रहेंगे <laughs> और रहेंगे तो पता नहीं उसमें ट्रैवल कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पता नहीं कितने साल बाद बनेगी। और देखो अहमदाबाद से बॉम्बे के बीच में बन रही है, जापान से फंडिंग हमने ली है और बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है। इतने साल गुजर गए लेकिन अभी तक तो कुछ हुआ नहीं, जमीन ही ली है बस, अभी तक तो थोड़ा बहुत काम चल रहा है। अब सूरत जो है ना वो पहली सिटी होगा जो कि स्टेशन बनेगा इस वाले प्रोजेक्ट के ऊपर, समझ गए? तो ये बात आपको यहाँ पे ध्यान रखनी। अंडर कंस्ट्रक्शन है, हाई स्पीड रेल सिस्टम है, और मुंबई से आपके अहमदाबाद के बीच में इसको चलाया जाएगा, है ना। प्रोजेक्ट की उम्मीद करी जा रही है कि इसको कंप्लीट करेंगे दिसंबर 2023 तक। ये टाइम है जो कि इसका बताया गया है, हालांकि लगता नहीं है कितने तक हो जाएगी, है ना, और लेकिन देखते हैं 2023 तक तो इनिशियली था, पहले तो 2023 बोला था, अब ये 2033 तक कंप्लीट होगा जिस स्पीड से काम हो रहा है। वंदे भारत ट्रेन, किसी ने सफर किया है क्या वंदे भारत ट्रेन में? मेरा बड़ा मन है यार वंदे भारत में सफर करने का, लेकिन जयपुर वाले रूट के ऊपर वो चल नहीं रही है, जयपुर से जा भी नहीं रही है, आ भी नहीं रही है। बाकी बहुत अच्छी ट्रेन है और बजट के अंदर बोला गया था कि 400 ऐसी नई ट्रेनें हैं जो कि हम लोग बनाएंगे ताकि सुविधाएं ज्यादा हो सके, है ना। इसको ट्रेन 18 भी कहते हैं, सेमी हाई स्पीड है, बढ़िया फैसिलिटीज है। ओके, इसको पहले दिल्ली से वैष्णो देवी के बीच में और दिल्ली से वाराणसी के बीच में है जो कि चलाया गया। किसके द्वारा बनाया गया? इंटीग्रल कोच फैक्ट्री के द्वारा है जो कि इसको बनाया गया, चेन्नई के अंदर ये फैक्ट्री है। तो ऐसे और 400 ट्रेनें जो कि बनाने के लिए बोला था। मैक्सिमम इसकी स्पीड इसकी भी 2000 किलोमीटर पर आवर है। समझ गए मेरी बात? नेक्स्ट देख लेते हैं, Jaffna Colombo luxury train service. Sri Lanka ने भी दोस्तों भारत की तर्ज पे है ना एक लग्जरी ट्रेन की सेवा है जो कि शुरुआत करी थी, और वो शुरुआत करते ही जो है वो कंट्री ठप हो गया पूरा। ठीक है, ट्रेन से लोग आने सोचा था कि इन्होंने इकोनॉमी बढ़ेगी, लेकिन इकोनॉमी की बाकी जगह पे इतनी बैंड बजी कि ट्रेन छोड़ो, अब तो साइकिल चलाना पड़ रहा है यहाँ पे, क्योंकि गाड़ी में पेट्रोल डालने का भी नहीं है। समझ गए? तो श्रीलंका ने लग्जरी ट्रेन सर्विस है जो कि स्टार्ट किया जाफना से दोस्तों कोलंबो के बीच में, और हमने जो है इसके लिए मदद है जो कि करी थी। हमने इसके लिए लाइन ऑफ क्रेडिट कुछ पैसा है जो कि अवेलेबल करवाया था। चलो साथ में ये भी इंपॉर्टेंट है, गवर्नमेंट के द्वारा एक और इनिशिएटिव लॉन्च किया गया, क्या कि वन स्टेशन वन प्रोडक्ट, एक स्टेशन के ऊपर एक प्रोडक्ट है जो कि लॉन्च किया जाएगा, है ना। एक स्टेशन एक प्रोडक्ट, समझ गए? एक स्टेशन के ऊपर एक अच्छा प्रोडक्ट है जो कि बनाया जाएगा, ताकि वहां पे लोगों को लोकल लेवल के ऊपर क्या मिल सके, बढ़ावा मिल सके। समझ गए मेरी बात? चलो ठीक है, इसके अलावा तो कुछ और खास नहीं था यहाँ पे। चलो नेक्स्ट देखते हैं। ये सारे के सारे कुछ रेलवे स्टेशन है जो कि रीनेम करे गए हैं, ये भी आपको पता होने चाहिए। मुगल सराय दीनदयाल उपाध्याय, आप सभी को मालूम होगा, मुगल सराय को दीनदयाल उपाध्याय, है ना। और इलाहाबाद का प्रयागराज, फैजाबाद का अयोध्या, मेजरली मेजरली यूपी के अंदर ही है, और काफी पैसे लगते हैं एक स्टेशन के नाम को चेंज करवाने के लिए। इसके अलावा आपसे मियो का बड़ा रेलवे स्टेशन महेश नगर, ये राजस्थान में जोधपुर के पास है। हबीबगंज का नाम रानी कमलापति, केवदिया का एकता नगर हो गया।
हुबली का नाम चेंज हुआ, हुबली का नाम क्या रखा गया है ना, स्वामी स्टेशन, सिद्धार्थ रोधा स्वामी स्टेशन। एल्फिंस्टाइन का प्रभा प्रभावती, एल्फिंस्टाइन रेलवे स्टेशन का प्रभा प्रभा देवी रेलवे स्टेशन। गुलबर्ग का नाम है कालाबुरंगी, है ना, गुलबर्ग। और इसके अलावा देखें तो ये सारे स्टेशन के नाम चेंज हुए, ये आपसे पेपर में नहीं पूछेंगे। झांसी का नाम रानी लक्ष्मीबाई हो गया है, वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन, ठीक है। चलो ठीक है गाइस, तो ये थे सारे के सारे इंपॉर्टेंट, ये सारे आपके हेडक्वार्टर्स है और कुछ है जो कि मैं आपको पीडीएफ के अंदर अवेलेबल करवा दूंगा, तो आप वहां पे दे सकते हैं। ठीक है गाइस, तो ये था आज का आपका सेशन, होपफुली आपको पसंद आया होगा। और शुरुआत में दस पंद्रह मिनट दिक्कत हुई, पेशेंस से हमेशा कुछ चीजें अच्छी मिलती है जीवन में, तो आपने पेशेंट रखा होगा तो आपको एक अच्छा वीडियो है जो कि मिला होगा जिसमें हमने काफी कुछ कवर किया है। ठीक है, वापस मिलेंगे कल।